वक्त और किस्मत पर कभी भी घमट मत करना कि सुभा उनकी भी आती है जिनके किस्मत खराब होती है आज हम कुश्चिन वट 3 चुरू करते हैं बिना देर के. घएको, कुश्चिन वट 3 में क्या कहता है? फिर इसको सबसे पहले यह मेरा प्रब्लेम है इसका अंसर पहले आ मुझाल ले तो सबसे पहले इस मैं से मैं एक लिनर इक्वेशन का पयार निकाल हूंगा तो देख्वें क्या हो रहा है, the difference between the two numbers is 26, दो number का difference 26, तो मैं मान लेता हूँ एक number x है और एक number y है और उनका difference है 26, फिर कियता है, and one number is three times more than other, देखो यह मेरा equation 1 होगी हाना, और कियता है, and one number is three times more than other, कियता है कि, एक मेरा जो number है, वो थीन गुना ज्यादा है दूसरे numbers, है ना, तो देखो, x equal to three y, यह मारा equation हो गया, देखो, जैसे कहा है, वैसे लिखते है रहना equation बनगे, है ना, x मेरा y से तीन गुना ज्यादा है, है ना, तो three y equal to x, तो यह equation 1, यह equation 2, अभी हम इसको solve करते है, मेताद यूज करके, यानि, देखो, हम यहां से क्या करेंगे, देखो, put the value of x, यह ना, put the value of x in equation 1, equation 1 में हम x का यह value है, इसको हम put कर लेते हैं, answer कितना आ रहे हैं, तो x कितना है, three y, three y minus y equal to 26 है, यह equation 1, अभी इसको solve करते हैं, तो two y equal to 26, और यहां से y equal to 13 है, तो y equal to 13 मिल गया, मुझे अभी y का value चाहिए, sorry, x का value चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, y का value मिल चुका है, तो अभी y का इसी वाले वाले को यहां पर put करते हैं, अभी यहां पर आम लिखेंगे, put the value of y in equation two है, equation two में अभी y का value put कर देते हैं, तो x equal to three y, three y क्या है 13, तो देखो, x equal to 13 in to three कितना होता है, 39, तो देखो, x का value मिल गया, और y का value मिल गया है, यह question number three का, पहला वाला का part है, अभी आम इसका दूसरा वाला part करते हैं,